नमस्कार उन सभी केंडिडेट्स को चुनाओ की डेट मुबारक हो जो ये इलेक्शन लड़ रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं सरपंच चुनाओ अब दूर नहीं और चुनाओ की डेट घोशित हो गई है ये बहुत बड़ी खबर है और आपको ये पूरा का पूरा सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि एक खुश खबरी सब को मिल सके हर्याना लोकल बोडीज इलेक्शन हर्याना में नगर परिशद और पालिकाओं चुनाओं का एलान हो गया है देखिए पूरा शिडियूल पूरा का शिडियूल हम आपको बताने जा रहे हैं तो वीडियो को शेयर करना नहीं भूलें और लाइक करना भी नहीं भूलें हर्याना में 46 स्थानिय निकायों की चुनाओं की तीथी की घोशना कर दी गई है 19 जून को मतदान होगा और 22 जून को नतीज आ जाएंगे जिहां सही सु सब्सक्राव से एक महीने से भी कम टाइम रहता है कुछ दिन तो और 30 मई से भरे जाएंगे नमांकन नमांकन भरने की डेट भी बहुत नजदीक आ गई है सभी कंडिडेट्स जो भी तैयारी कर रहे हैं पूरे दलबल के साथ पूरे अपनी तैयारी के साथ जाईए संद हो जाता है अभी लोकल बोडि का तो पंचाय चुनाओ जो सुर्पंच एलेक्षण है वह भी दूर नहीं वह भी बहुत जल्द से जल्द इलेक्षण की हो जाएगी और लंबे पारिश्ड और 18 नगर परिशद और 28 नगर पालिका के चुनाव की घोशना हुई है 24 मई को चुनाव का नोटिस जारी हो जाएगा और 30 मई से 4 जून तक नमांकन की परकिरिया सुरू हो जाएगी 6 जून को स्कूरूटिनी होगी और 7 जून को विड्राल कीती थी उसी दिन election symbol दिये जाएगे उसी दिन उम्मिद्वारों की सुची जारी की जाएगी ये बहुत जल्जिल्दी जल्दी सारा काम हो जाएगा ये देखे कि जो आपको अगर विड्राल करना है अपना नाम तो 7 जून को और उसी दिन ही आपको symbol भी मिल जाएगे जिस दिन नाम कोई भी अपना विड्रा करना चाता है उस दिन और नाम भी आप वापिस ले सकते हैं अपना और इसके साथ साथ आपको symbol भी मिल सकते हैं 7 जून को ही polling station की list जारी कर दी जाएगी 19 जून को मतदान होगा और शाम 7 बजे से 7 बजे से शाम 6 बजे तक election होगे मतदान होगा 21 जून को रिपोल अगर जरूरत हुई तो होगा अगर कहीं रिपोल के जरूरत होती है तो 21 जून को होगा यानि कि हगिर अगर कहीं पर मतदान में कोई दिक्कत आती है इलेक्शन सही से नहीं हो पाता या कोई भी शिकायत करता है तो अगर वहाँ दुबारा इलेक्शन करवा दिया जाएगा तो वह 21 जून को ही करवा लिया जाएगा और 22 जून को मत गणना होगी और अचार सहीता लागू हो जाएगी आज से ही जी हाँ जैसे ही आज डिकलेर इलेक्शन का कब होंगे कब होंगे और उनकी जो है अब इंतजार खतम हुआ है उन सभी का राज चुनाव आयोग पहले 47 निकायों के चुनाव की तयारी में जूटा हुआ था लेकिन परदेश सरकार ने फरिदाबाद नगर निगम के साथ ही 18 नगर परिशद और 31 नगर प निखाली का परधान पद के चुनाव सीध ही होंगे लगवक सभी दलों ने पार्टी चुनाव चिन पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है जी हाँ अबकी बार पहले कहा चारा था कि सर्पंच इलेक्शन भी अब की बार पार्टी अपने चुनाव चिन पर लड़ेगी पर हुई है जो 19 जून को मतदान होगा जबकि 22 जून को नतीजे आ जाएंगे और इस खुशकवरी के साथ हम आप सभी को शुब कामना देते हैं कि आप अपने एलेक्शन की तैयारी जैसी कर रहे हैं बहुत अच्छा आपका एलेक्शन जाए और आप भारी मतों से विजय हो आप बहुत अच्छे मतों से जीते हैं और आपको अगर हमारी कोई हैल्प के जरूरत होती है हमारे चैनल के थूप आप हमें मैसेज कर सकते हैं या विडियो के अंदर भी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं उसमें भी हम आपका सहयोग करेंगे अपने वीडियो पूरा देखा आप वीडियो को लाइक करते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी करते हैं शुब कामनाओं के साथ और बेस्ट विसीज के साथ जै हिंद जै भारत